मुझा आज बनाएंगे एक बहुत ही डिलिशियस रेसिपी और यह है कच्छे केले की कोफटा करी केले की इतनी जारा टेस्टि बनती है लेकिन तब ही टेस्टि बनेगी जबसा मेरे आईडियाचि से बनाऊगैं तो चलिए बनाना शुरू करते, एक कच्छे केले की कौफटा करी केले कीक पुफटा करी लिए कि द ventilation कों आइं के आमें वेus कि अब इसे हमने मैस करकूला है और इसे के साथ इसके अंदर जाएंगे डो मैश की हुए पोटेटो क्या इसि के साथ में नमक के साथ रच्य पाउडर हाफ टीओ अपना ते नमक Dir रगषाव ca entwickelt अन्हों कि इसमें और मासाला हाफ टीस्पून अम्चूर पाउडर, वन फोस टीस्पून टर्मरिक, हल्दी डाल दिये और इसी के साथ दो चमच नारील का बुरादा, यह एक अच्छा सा फ्लेवर देगा, और तीन चमच हम ले रहे हैं बेसन, और अब इस सारे माटीरियल को अच्छे से मिक्स कर लेना है, माटीरियल अच्छे से मिक्स हो चुका है, और अब हमने इसकी बॉल्स बनानी है, थोड़ा थोड़ा इसका पार्ट लेके, जब हम इसकी बॉल्स बना रहे हैं, तो हमने इसके सेंटर में स्टफिंग देनी हैं, और यह है किश्मिश, तो किश्मिश से स्टफिंग देंगे, सर्प्राइस सा होगा जब भी खाएंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं तो इसी तरह से हमने सारी बॉल्स तयार कर लेनी हमारी कोक्ता बॉल्स रेडी हैं तो अब बारी है इने फ्राइ करने के लिए मैंने रिफाइंड ओल लिया है और रिफाइंड ओल पूरी तरह फ्लेम को धीमा कर देना है ताकि यह अंदर तक पक सके बॉल्स फ्राइए हो चुकी है वाव बहुत ही यमी और अब हमने इने एक टिशू पेपर पर निकाल लेना है कोफते फ्राइए होकर तयार है और अब है बारी तड़का लगाने की ग्रेवी बनाने के लिए मैंने लि अब हमने इसे पहले अच्छे से भून लेना है इसके लिए हमने दो अनियन ग्राइण किया है प्यास के भून जाने के साथ ही हम डालेंगे इसके अंदर अध्रक और लहसुन का पेस्ट और इसे भी हलका सब भूनना है अधर लैंसों के पेस्ट के बाद अब हम डालेंगे इसके अंदर कुछ मसाले और इसमें है खल्दी पाउडर जो के हम लगबग आधा चमच ले रहे हैं और इसी के साथ है रेड चिली पाउडर ये भी हाफ टी स्पून है और इसी के अधा चमच गरम मसाला इन मसालों को ड अधर नेक्स डालेंगे हरी मिर्ची सो हरी मिर्ची बहुत अच्छा कलर देती है और टेस्ट पी और उसी के साथ हम डाल रहे है टो मैटो प्यूरी सो टमाटर है जितने हम प्यास ले रहे थे उसे डबल अब हमने अपनी ग्रेवी को अच्छे से पकाना है टमाटर के अधर नेक्स पर ले गएर 와ल जूर्डा सरीच और बनाना है और उसके लिए हम इसके अंदर डाल रहे हैं काच्यू पेस्ट और यह ओर्मस्ट 10 काजू हाँ जिसका हमने पेस्ट रियार किया है और इसको ग्रेवी के अंदर डालेंगे और यह बहुत ही खिक और टेस्टी हो अर्मोस्ट हाफ लीटर पानी है और इसे अच्छे से अब आधे एक उबाल आधे तक पकाना रहे हैं जब तक ग्रेवी रेडी हो इए हखे अब हम न झेल डाल ना है नमक एक चमस नमक डाल गया यह बाकि आप अपने टेस्ट के शुम पकाना है एक तक आधाधे डाला है अब इंपॉर्णें ट्रिक है कि अब आपने कोफटे इसके अंदर नहीं डालने आपने जो कोफटें उसे एक अलग बाउल के अंदर ढ़ना है और इस बाउल के अंदर हम ने कोफटों के ऊपर ग्रेवी डाली है क्योंकि यह कोफते बहुत सॉफ्ट होते हैं इसलिए इन्हें बहुत ध्यान से सर्व करना है और ग्रेवी को कोफतों के उपर ही डालना है कच्चे केले की कोफता करी तैयार हो गए लेकिन इसे सर्व करने से पहले इसे गानिश करना है और उसके लिए हम यूज करने हैं कस्तूरी मेथी और हरा धनिया हो तो आप वह भी यूज कर सकते हैं और कस्तूरी मेथी डालने के साथ ही आथ क्रीम तो फ्रेश क्रीम वाव ये इसके लुक को और भी जादा बढ़िया बना देगी तो जरूर ट्राइ कीजिएगा मेरे रेस्पी बहुत ही जादा बहुत ही यमी बनेगी तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को थेंक यू